Hi friends, welcome to Bharti kitchen. आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए एक स्पेशल healthy recipe, वो है quinoa stir fry, जिसका नाम हम अक्सर सुना करते हैं कि ये बहुत अच्छा होता है खाने में, सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, लेकिन इसको बनाएँ कैसे ये समझ नहीं आता है। तो मैं आज वही रेसिपी लेके आई हूँ, चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ लिया है मैंने आधा कटोरी quinoa. ये थोड़ा सा बाजरे जैसा दिखता है और बाजरे से भी ज़्यादा बारीक मैं कहूँगी। और ये आपको ना कहीं भी अच्छी स्टोर से, जहाँ पे भी ग्रॉसरी सामान मिलता है वहाँ से मिल जाएगा। और यहाँ मैंने ये आधा कटोरी लिया है और इसको ना हम सबसे पहले अच्छे से पानी से धो लेंगे। तो आ, मैंने इसमें थोड़ा पानी डाला है और जैसे हम राइस धोते हैं ना दो तीन बार पानी से, वैसे ही पहले हम इसे अच्छे से वॉश करेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ इसको वॉश कर लिया है। अब ना मैं क्या करूँगी कि इसको पानी में भिगा दूँगी। तो इसको एक घंटा हमने पानी डाल के सोक करना है, तकरीबन आधे से एक घंटा। तो जब तक हम इसको सोक कर देते हैं, यहाँ पे मैंने रख दिया इसको, तब तक हम इसकी सब्जियों के लिए तैयारी करते हैं। तो चलिए, तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ना मैंने ली हैं सब्जियाँ, जिसमें मैंने कई सारी सब्जियाँ ले रखी हैं। मटर है, बॉइल्ड स्वीट कॉर्न है, साथ में एक बड़ा प्याज है जिसको बारीक काट लिया है मैंने, उसके साथ साथ बीन्स है और गोभी है जिसको बारीक काटा है, ब्रोकली, बेबी कॉर्न और साथ में कैप्सिकम, उसके साथ थोड़ा सा बारीक कटा गाजर, मशरूम और दो हरी मिर्चें और एक टमाटर। ऐसा नहीं है कि इतनी सारी सब्जियाँ चाहिए, आपके पास इनमें से जो भी हो आप वो यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मेरा एक घंटे में ये सोक हो गया है। अब ना मैंने इसको एक पतीले में ट्रांसफ़र कर लिया है और अब क्या करना है हमने कि जैसे आधा कटोरी quinoa था मेरा, तो उसमें मैंने ये एक कटोरी भर के पानी डालूँगी। तो ये मेज़रमेंट है कि जितना आप quinoa लें उससे डबल आपने वाटर यूज़ करना है इसको बॉईल करने के लिए। तो मैं गैस ऑन करती हूँ और इसको ना हम इस पानी में पकाएंगे और इसको ऐसे ही हमने बीच बीच में चलाना है। पहले मैं इसको ढक के रख दूँगी और जब ये बॉईल होने लगेगा ना फिर इसको बीच बीच में हम चलाते रहेंगे और इसको थोड़ा सा लो मीडियम फ्लेम में हमने पकाना है और तब तक पकाना है जब तक इसका पानी ना सूख जाए। तो देखिए यहाँ मैंने इसको ढक्कन लगा के रखा है और इसको खोल दिया है मैंने और मैं इसको चलाऊँगी थोड़ा और देखते देखेंगे ना आप जैसे ये पकता जाएगा ना तो ये टुकड़े से होते जाएंगे, इसके अंदर ये गलता जाएगा अंदर से और कुछ अलग ही लुक्स होती है इसकी। तो ऐसे ही आप बीच बीच में इसे हिलाते रहें जिससे कि ये बीच में चिपके ना। और इसको ना हमने पंद्रह से बीस मिनट तकरीबन लग जाते हैं, तकरीबन पंद्रह मिनट, जिससे कि ये पानी जो है इसका सारा सूख जाता है।
तो ऐसे ही हमने इसको हिलाते रहना है यहाँ पे और इसको 15 से 20 मिनट तक पकाते रहना है। तो ये आपको साथ के साथ इसको देखना पड़ेगा, इसको छोड़े नहीं। और ये जो quinoa होता है ना, इसके लिए बहुत ही आप सोचेंगे कि इसको क्या ज़रूरत है ऐसे बनाने की। ये बहुत ही हेल्दी होता है, ये protein रिच है, आयरन रिच है, पोटेशियम है मतलब, और दूसरा ग्लूटेन फ्री होता है, तो ये सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो देखिए जैसे इसका ना पानी सूख रहा है, तो मैं इस पानी को अब जैसे ढक्कन हटा दूँगी और इसको ना ऐसे ही थोड़ा सा पकाऊँगी जिससे कि एकदम ड्राई हो जाए। तो देखो इतनी देर में ना ये पक जाता है। तो अब ये पक चुका है तो मैं गैस बंद कर देती हूँ। अब मैंने एक नॉनस्टिक पैन लिया है और इस नॉनस्टिक पैन में मैं डालूँगी दो बड़े चम्मच ऑलिव ऑयल। तो हेल्दी खाना है इसलिए मैं ऑलिव ऑयल यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो कोई भी रिफाइंड ऑयल यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें मैं डालूँगी तीन चार लहसुन की कलियाँ, इनको बारीक बारीक चॉप कर लिया मैंने। तो हल्का सा इनको भूनूँगी मैं। आ, मुझे थोड़ा सा अच्छा सा भुना हुआ लहसुन पसंद है तो मैं थोड़ा ज़्यादा इसको भून रही हूँ। आप चाहे तो जैसे इसकी स्मेल ख़त्म होने लगती है ना, तो बस वहीं पे इसमें अनियन डाल दें। तो मैंने ये अनियन डाल दिया इसमें और इसको भूनेंगे थोड़ा सा। और ऐसे ही ना हर सब्ज़ी इसमें हम थोड़ा थोड़ा भूनने के बाद डालेंगे। बस ये ध्यान रखें कि जो सब्ज़ी बहुत ज़्यादा जल्दी कुक हो जाती है उसको पहले ना डालें, क्योंकि ये quinoa में ना stir fry की तरह सब्ज़ी थोड़ी हल्की सी कच्ची, थोड़ा सा रॉ टेस्ट में अच्छी लगती है। तो देखिए मैंने यहाँ पे मशरूम डाल दिया क्योंकि मशरूम को थोड़ा फ्राई करने की ज़रूरत पड़ती है। और इसी तरीके से मैंने हल्का सा मशरूम को फ्राई करने के बाद ना अब इसमें मैं ऐड करूँगी अपने मटर। तो इसको भी हम हल्के हल्का फ्राई कर लेंगे। और ये फ्राई का जो stir fry है ना, इसको तेज़ आंच पे ही करें, धीमी आंच ना रखें। तो इसी तरीके से मैं इसमें और सब्ज़ी डाल दूँगी, जैसे मैंने गोभी डाल दी है और इसको भी मैं हल्का हल्का सा भूनती रहती हूँ। और इसके साथ ही कैप्सिकम इसको भी मैंने डाल दिया है। तो बहुत ज़रूरी नहीं है कि ये सारी ही सब्जियाँ आपके घर में अवेलेबल हों जब आपको quinoa बनाना हो। तो जो भी सब्ज़ी आपको लगे, जो भी आपको पसंद हो और जो आपके पास अवेलेबल हो, आप उन सबको डाल के ही ये बना सकते हैं। तो यहाँ मैंने इसमें ये बेबी कॉर्न डाल दिया है, इसको मैंने हल्का सा ब्लांच कर लिया था। और साथ में मैंने डाल दी है अपनी ब्रोकली। तो इन सारी सब्जियों को देखिए कितनी सारी सब्जियाँ हुई हैं इसमें, इन सब्जियों को हम अच्छे से मिलाएंगे और इनसे हम बनाएंगे quinoa इनके साथ। और पता है इसमें quinoa में एक सबसे अच्छी बात क्या है, ये ना कोलेस्ट्रॉल फ्री होता है। तो हार्ट पेशेंट के लिए, कोलेस्ट्रॉल पेशेंट के लिए और जैसे कहते हैं ना जिम जाने वाले, इन सभी के लिए ये सब बहुत अच्छा होता है।
तो आ, मैंने इसमें टमाटर भी डाल दिया बारीक से चॉप करके। और इसमें ना मैंने टमाटर के सीड्स रिमूव कर दिए थे। तो अगर आपके टमाटर में देसी टमाटर है उसमें सीड्स ज़्यादा है तो उसको ना हटा दें, क्योंकि उससे ना ये नहीं तो काफ़ी गीला गीला सा हो जाता है और इसमें ना हमें थोड़ी हल्की कच्ची सी सब्जियाँ अच्छी लगती हैं। तो अब इसमें ऐड करेंगे अपने टेस्ट के हिसाब से नमक। नमक थोड़ा हल्का ही रखें। और साथ में हम डालेंगे हल्की सी देगी मिर्च और इसके साथ आप डाल सकते हैं थोड़ी सी काली मिर्च और मैं थोड़ा सा गरम मसाला डाल रही हूँ। बस इन सब्जियों को हम मिलाएँगे और इसको हमने ना ढक के नहीं पकाना है, बस ऐसे ही इसको हम थोड़ा सा मसाला मिक्स करेंगे इसमें और थोड़ा सा ना सब्जियों को रॉ रखेंगे। तो बस ज़रा सा मैं इसमें तकरीबन आधा कप जितना पानी डाल रही हूँ, थोड़ा सा इन सब्जियों को सॉफ्ट कर देने के लिए। ये खूब सारी सब्ज़ी डालने से ना quinoa का टेस्ट और भी बढ़ जाता है। बस अब हम इसमें लास्ट में ऐड कर देंगे ये quinoa. तो इस quinoa को डाल के ना जो बॉयल था उसको डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ऐसे ही खुले बर्तन में ही बस इसको तकरीबन पाँच मिनट धीमी आंच पे आपने मिलाना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देखिए इसको ना आप कभी भी मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट के लिए क्विकली या कभी इवनिंग में स्नैक्स में भूख लगी हो तो आप खा सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी है फ्रेंड्स, तो इसे अपनी डेली डाइट में ज़रूर शामिल करें। अगर आप अपने घर में बच्चों को भी खिलाएं और बड़े लोगों को भी खिलाएं तो ये बहुत ही अच्छा है। तो देखिए मैंने इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है और बस अब इसमें लास्ट में मैं गार्निश करूँगी थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया। तो एक healthy tasty dish तैयार है फ्रेंड्स। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।